हलो प्रेंस स्वागत है आपका संगीता अविश्वरु चैनल पर रोजी की तरह आज भी मिलाई हूँ एक खास रेसिपी गवारखाली की सब्जी में पावभजी का पंच है ना कहानी में नायाग विस्ट चैनल कहानी मैं नायाग फ्लेवर की सब्जी का रेसर मिलून ले ले लेएक चेल दूखण कर विच पर वर सब्जी neighbors, ऑबें नायाग फ्लेवर की गवारखाली की तुखण में ले सब्सक्रावबगर की डिनान कीती में स्टीन चाषण एक आलो इसको छेल कर क्टिके ब्लीम साथ है पाली में डालेते हुए और 1-2-2 कप पाली इसमें ढूले थी बड़ावे यहाँ अब इसमें ढालें अब ऑप किस्षाइब थोड़रा धालेते हैं थोड़ा सा अकाशली पाउड़न पिंच और थोड़ा सा नमक अकल जाए अ जो दोड़े पोल दोड़े जो पर चाहिक पर नहीं होना चेलिए इस बात काम ध्यान रखना है प्रैस एक शेक हो गई है और फुकर में ठंड़ा हो गया है लिए कोई करेक लेख लेकते हैं तूरंथे आपने इस पूल लेना है जिसे के सबजी ओवर पूकना हो आप सब्जी बनाने के लिए तेल में थोड़ा तेल लेंगे तेल थोड़ा गरम हो जाए कि आमें डालना है एक चम्मच अद्रक मिर्ची और लखन का पेश एक हरी मिख शोटा टुपरा अद्रक का लिया है और शेसक तली लखन लिया है आप इसकों तरह सा गून लेते हैं और फोड़ा दरदरह ही मैंने क्रेश किया है और अच्छे तरह से ढून गया है लसून प्रॉट स्वाइवर निकल गया है और अब हम इसमें डालते हैं दो प्यच की पेश्च थोड़ा डर्दरह ही पेश्ट अगर वनीट के लिए मैंने इसको अच्छी तरह से भून लिया है कच्छा स्वाज कच्छा फ्लेवर इसका निकल जाना चाहिए कभी कोई भी ग्रेवी बहुत अच्छी लगती है और अब हम इसमें मिक्स कर देते हैं तोड़ासा हल्दी पाउड़र मिक्स करेंगे आप अब चमच ले रहे हूं और अब ले रहे हैं दन्या पाउडर एक छोटा चमच मिक्स कर देते हैं सारे मसाले अच्छी तरह से भून गए है और अब हम इसमें डालते हैं एक कप टमाटर की प्यूरी दो बड़े टमाटर है मैंने इसको मेक्सरजार में बारिक पीस लिया है अब कर दोड़े प्यूरी कोई हमें तो से तीर मिनिक की अच्छी तरह से गुनना है इसका ड्राय टेक्चर आ जाना चाहिए ग्रेवी का फ्रेंस इसने पहले मैंने पास्ता फ्रेवर की गवार्पली की सबजी की रेसिपी आपके साथ शेयर की है और बहुत अच्छा रिस् मुझे इंतिसार दाएगा तेमाटर को मैंने तीर मिनिट के लिए अच्छी तरह से भूल दिया है तेमाटर प्यूरी को और हमारा मसाला बहुत अच्छी तरह तयार हो गया है बहुत अच्छी खुष्पू आ रही है और अब हम इसमे एक एक्स्ट्रा पंच देंगे यह हमने कूप की हुए गावार फली और अलू थोड़ा सा पानी है इसमें पानी के साथ ही ले रही हूँ मैं सबजी को मिक्स कर दिया है ग्रेवी में और अब हम इसमें डालते है थोड़ा सा नमक स्वादानुसार पहले हमने दाला था उसी बात का ज्यान में लगते है थोड़ा सा नमक और हम इसमें मिक्स करेंगे और दिमा कर देते हैं इसको और ढगकर हम इसको दो मिनित के लिए औ मेरे चैनल संगीता विश्वरूप को सब्सक्राइब कीजिए थेंक्स कर दो कर दो